फ्रेंड्स सब्सक्राइब किजिए घरजनसार हेल्थ केर को और दबाईए इस नोटिफिकेशन बेल को ताकि आप देख सके हमारे वीडियो को सबसे पहले नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे इस यूटूब चैनल में आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ अगर आप ऐलोवेरा का करते हैं इस्तमाल तो जाने इससे जुड़े अन्जाने तत्या भारत में ऐलोवेरा सबसे लोगप्रिय हर्ब है जो हर घर में मिल जाएगा पतले होने से लेकर चहरे के केल मुहां से तक ठीक करने के लिए लोग एलोवेरा का इस्तमाल करते हैं भारत में एलोवेरा एक ऐसा पौधा माना जाता है जिससे हर तरह के केवल फायदे होते हैं कई लोग तो कई सारी बिमारियां दूर करने के लिए भी एलोवेरा जुस पीते हैं। अगर आप भी इन लोगों में शामिल हैं तो ये खबर केवल आपके लिए हैं। क्योंकि एलोवेरा से निकलने वाला एलो लेक्टेड सरदर्द, एलर्जी और कैंसर जैसी घातक बिमारी तक का कारण बाना गया है। अगर इसमें थोड़ी बहुत मात्रा में टॉक्सिक हो भी तो नजर अंदाज किया जा सकता है। लेकिन इसके टॉक्सेक कैंसर जैसी घातक बिमारी का कारण मनते हैं। 2011 में अमेरिका NTP स्टडी की गई जिसमें अमेरिकी सरकार ने लाइब में एलो लेक्टेड का परिच्छन किया। इस परिच्छन में ये परिणाम प्राप्त हुआ कि अगर आप खलवा, चटने, जैम, मुरब्बा ये सबजी में एलो वेरा के लेक्टेक्स का इस्तमाल करते हैं या जुसके द्वारा इसका सेवन करते हैं तो शरीर में कैंसर के कारक पैदा होने लगते हैं। इसके अलाबा जैल के तौर पर भी इसे त्वचा में लगाया जाए तो ये एक जीमा, त्रैसेज और अन्य त्वचा की समस्याएं हो सकती हैं। इसके अलाबा गर्भा पात का खत्रा गर्भा वस्था में एलो लेटेक्स का इस्तमाल भूल कर भी ना करें। मेरे लेंड मेडिकल सेंटर इन्वरस्टी की रिपोर्ट के अनुसार ये यूरेटिन कांटेक्शन पैदा करता है, जिससे गर्भ पात होनी की संभावना पैदा हो जाती है। तो सावधान हो जाएं, क्योंकि इससे इस्तमाल करने के लिए एलो वेरा की पत्ती को तोड़कर कुछ देर के लिए ऐसे ही छोड़ दें। कुछ दिर बाद इसका पीला पदार्थ याने लेटेक्स पूरी तरह से निकल जाए, तो इससे अच्छे से दोकर इस्तमाल करें। अगर एलो वेरा का करते हैं इस्तमाल तो जाने इससे जुड़े अन्जाने तत्या।